सो, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मार्केट ट्रेडर की एक और नई लर्निंग वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं निफ्टी के लॉन्ग टर्म यानी कि मंथली, वीकली, डेली और इंट्राडे चार्ट के बारे में। तो आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। जो कि प्राइस एक्शन ट्रेडर हैं तो वो लोग इस वीडियो को कंप्लीटली देखेगा। जो न्यूज बेस्ड ट्रेडिंग करते हैं वो लोग भी देख सकते हैं, ऐसी बात नहीं है। पर जो प्योरली प्राइस एक्शन को फॉलो करते हैं उनको मैं जैसे बताता हूँ ना कि जो मतलब वीकेंड आता है तो उसमें मैं पूरा वीकली एनालिसिस करता हूँ, निफ्टी, बैंक निफ्टी हो या फिर निफ्टी हो। एंड एट द एंड हम वीडियो में एट द एंड नहीं मतलब अभी थोड़ी देर में फिर मैं आपको इंट्राडे लेवल्स भी शेयर करूंगा कि कहां पर हमको बाइंग और सेलिंग करके चलना चाहिए, क्योंकि मार्केट का जो स्ट्रक्चर है थोड़ा सा जो हमें कंफ्यूजिंग दिखाई पड़ रहा है। तो सबसे पहले दोस्तों हम ज़्यादा बातें यहाँ पर नहीं करेंगे। आज जो है मार्केट सैटरडे था, आज मार्केट को ओपन रखा गया, कुछ टेस्टिंग वगैरह चल रही होगी, ठीक है, टेस्टिंग वगैरह करनी चाहिए, बहुत अच्छी बात है। कल मैंने वीडियो इसीलिए नहीं बनाई क्योंकि मुझे पता था आज के दिन पे मार्केट में कुछ होने वाला है नहीं, और जैसा कि आप लोगों ने देखा जितने लोगों ने आज ट्रेड किया सबने लॉस किया है, क्योंकि भाई आज ट्रेडिंग डे नहीं था यार, आज तो टेस्टिंग डे था, वो अपना टेस्ट कर रहे थे, इसीलिए मैंने वीडियो नहीं बनाई। जितने लोगों ने करी आज ट्रेड उन लोगों का भगवान मालिक है, खैर कोई बात नहीं, ऐसी गलती ना किया करो बार बार, एक बार ही हो जाती गलती। चलिए सबसे पहले दोस्तों हम क्या करेंगे, निफ्टी के मंथली चार्ट में चलेंगे। अब मंथली चार्ट पे मैं आपको एक चीज यहां पर बड़ी इंटरेस्टिंग दिखाना चाहता हूं, और वही वही जो एनालिसिस है वो वीकली चार्ट पे भी फॉलो हो रही है और डेली चार्ट पे भी फॉलो हो रही है। अगर मैं जो एनालिसिस अभी आपको बताने वाला हूं, अगर आपको एनालिसिस रिलेटेबल लगती है, आपको लगता है जेन्युइन नॉलेज इसमें है, तो प्लीज वीडियो को लाइक करिएगा, मुझे पता लग जाएगा कि आपने इस एनालिसिस से सीखा है। और चैनल को सब्सक्राइब तो खैर आप करने ही वाले हो वैसे। देखो मैंने यहाँ पर क्या नोटिस करा कि जब मार्केट में लास्टली ये कोरोना का जो फॉल आया था ना, उसके बाद जब मार्केट में रिकवरी हुई तो बड़ी इमेंस रिकवरी हमको देखने को मिली। फिर मार्केट ने क्या किया, रिकवरी के बाद एक छोटा सा रिट्रेसमेंट दिया। ये चीज मैंने कल की वाली वीडियो में भी थोड़ा सा शेयर किया था, बट अभी फिर कर रहा हूँ। फिर मार्केट में एक हमको और ब्रेकआउट देखने को मिला, या एक कम से कह लो मार्केट ने एक रिकवरी दिखाई। फिर जो हमको रिट्रेसमेंट मिला, फिर मार्केट ने, ये मंथली चार्ट की मैं बात कर रहा हूँ, ध्यान से देखते रहना अभी, फिर हमको एक छोटा सा रिट्रेसमेंट देखने को मिला। देन अगेन मार्केट ने रिकवरी दिखाई, फिर हमको रिट्रेसमेंट और छोटा देखने को मिला, फिर हमको एक और बड़ी रिकवरी देखने को मिली, फिर रिट्रेसमेंट और छोटा होता गया। नोट करने वाली बात क्या है माय डियर फ्रेंड, नोट करो यहाँ पर कि मार्केट में जब बड़ा रैली आई थी उसके बाद रिट्रेसमेंट थोड़ा बड़ा था, फिर और छोटा होता गया, फिर और छोटा होता गया, और अब रिट्रेसमेंट इतना छोटा हो गया है कि मार्केट भागे जा रहा है ऊपर। जबकि एक हेल्थी मार्केट का ये बिहेवियर होता है कि मार्केट ने कुछ इस तरीके से ट्रेड किया, फिर ऊपर गया, फिर मार्केट ने रिट्रेसमेंट किया, फिर मार्केट यहाँ पर आया, फिर मार्केट ने रिट्रेसमेंट किया। तो इस तरीके से जब मार्केट चलता है ना, तो मैं कल की वीडियो में भी ये बात बता रहा था, जो भी आपकी पोजीशंस हैं वो may be carry forward position हो या आपकी होल्डिंग्स हो, स्विंग ट्रेड्स हो, उनको होल्ड करने में बंदे को कॉन्फिडेंस आता है, डर नहीं लगता है कि यार कहीं कुछ हो गया, गिर गया एकदम, क्योंकि टॉप में चल रही है। ये डर सताता रहता है मन में जब इस टाइप का मार्केट रहता है, और जब इस टाइप का रहता है तब होल्ड करने में हमको ज़्यादा डर नहीं लगता। तो ये तो मैंने आपको मंथली चार्ट में दिखाया, सेम पैटर्न वीकली चार्ट में फॉलो हो रहा है। अगर आप देखोगे ना, so let me just give me one second guys, मैं भी आपको ना बहुत ही क्लियरली बता देता हूँ। ये देखिए एक रैली हमको देखने को मिली, बड़ा रिट्रेसमेंट, गॉट इट।
रिट्रेसमेंट बड़ा था, फिर मार्केट में अगेन रिकवरी आई, फिर रिट्रेसमेंट थोड़ा छोटा हो गया, then again recovery I, then दूसरा रिट्रेसमेंट फिर और छोटा हो गया, फिर एक बड़ी रैली आई, फिर एक रिट्रेसमेंट जो आया, फिर बहुत छोटा सा रिट्रेसमेंट, फिर ऊपर की तरफ। जबकि ये कोई अच्छे साइन, मैं मान रहा हूँ ये बात को, मेरे कमेंट में भी बहुत लोग आ जाएंगे, कहेंगे भाई इलेक्शन आने वाला है, तुमको दिखता नहीं है, मार्केट ऊपर भागने वाला है। मुझे पता है मार्केट अभी और ऊपर जाएगा because of the election, लेकिन मैं बात कर रहा हूं प्राइस एक्शन की, मैं अभी इलेक्शन की बात नहीं कर रहा हूं, इलेक्शन पे मैं अभी आने वाला हूं, इसके बाद ही आऊंगा इलेक्शन पे, don't worry. But if I am a price action trader, so I will check the chart as well, not only news, not only election results. तो इस चीज को ध्यान में रखिए। इलेक्शन तो कौन जीतने वाला है सभी लोगों को पता है, लेकिन चार्ट जो है ना थोड़ा सा आप समझ जाओ। अभी यही चीज मैं आपको फिर डेली चार्ट में दिखाता हूं। अब देखिए डेली चार्ट, ये हम बात कर रहे थे कोरोना क्रैश की, और अभी हम बात करें नवंबर 2023 में जब बड़ा ब्रेकआउट आया था। नोट करो यहाँ पर क्या हुआ, बड़ा ब्रेकआउट, रिट्रेसमेंट थोड़ा बड़ा था, फिर रिट्रेसमेंट और छोटा होगा, फिर रिट्रेसमेंट और छोटा हुआ, फिर रिट्रेसमेंट और छोटा, मतलब कि जो रिट्रेसमेंट की जो साइकिल है ना वो छोटी छोटी होती जा रही है। ऐसा अब मार्केट रिट्रेसमेंट ले ही नहीं रहा, सीधा धड़म से ब्रेकआउट, फिर धड़म से ब्रेकआउट दिया जा रहा है, रिट्रेसमेंट ले नहीं रहा। तो ये कहीं ना कहीं थोड़ा सा जो है चिंताजनक बात बन जाती है। I hope कि आपने चीज नोटिस करी होगी अपने चार्ट्स पे, अगर आप मार्केट को एनालिसिस करते हो, नहीं करिए तो मार्केट ट्रेडर की वीडियो डेली देखा करो। ऐसे इनसाइट्स, ऐसे प्राइस एक्शन के जो इनसाइट्स होते हैं जो कि आप कहीं किसी बुक में देखने को नहीं मिलेंगे, वो मार्केट ट्रेडर आपको बताता रहेगा। अब आप देखना ये एनालिसिस कोई भी आपको नहीं करता हुआ दिखाई पड़ेगा यूट्यूब में, क्योंकि इतना डीपली किसी ने नहीं देखा होगा। अब हम आते हैं छोटे टाइम फ्रेम पर, 30 मिनट के टाइम फ्रेम पर, क्योंकि चार्ट में तो भाई उथल पुथल मची है। करोगे क्या तुम चार्ट को एनालिसिस? चार्ट को एनालिसिस तो तब करोगे ना जब कहीं पर मार्केट में सपोर्ट बन रहे हो, कहीं पर रेजिस्टेंस बन रहे हो। ऐसा तो हमें कुछ यहाँ पर दिखाई पड़ नहीं रहा, उथल पुथल मची हुई, कभी बड़ी रैली तो कभी बड़ी गिरावट, कभी बड़ी रैली तो कभी बड़ी गिरावट, और मोमेंटम नहीं आ रहा है। ध्यान देना, एक रेंज में फंसा हुआ है, 1000 पॉइंट की रेंज में, कभी ऊपर कभी नीचे, कभी ऊपर कभी नीचे। अभी देखो यहाँ पर इसने एक बड़ा डब्ल्यू पैटर्न बनाया है, ये आज का मार्केट था तो इसको इसीलिए मैंने कल वीडियो नहीं बनाई थी, मुझे पता था कुछ ऐसे ही होने वाला, वॉल्यूम आज होंगे नहीं। अब देखो यहाँ पर मार्केट ने कल यहाँ पर क्या करा है, अपना ATH all time high touch कर दिया है। बाइंग करें तो करें कहाँ पर, कुछ समझ नहीं आ रहा है। तो मेरे को ऐसा लगता है if I am a trader, price action trader, मैं थोड़ा सा ट्रेड को पहले अवॉइड करूंगा। देखो जेन्युइनली बता रहा हूँ, ऑनेस्टली बता रहा हूँ, मेरे को यहाँ पर कोई फर्क नहीं पड़ता है। मैं कहता, कह देता कि भाई यहाँ पर बाय कर लो, सेल कर लो, मेरे तो व्यूज ही आने हैं। लेकिन एज अ ऑनेस्ट पर्सन मैं आपको क्या कहूंगा, अभी थोड़ा सा ट्रेड अगर हम अवॉइड करें तो कोई बहुत बुरी बात नहीं होगी। लेकिन अगर ट्रेड करना ही करना है, कैरी फॉरवर्ड पोजीशन लेके जा रखे हैं आप लोग, या आपको लगता है कि सर हम ट्रेड कर सकते हैं, अच्छा मौका मिले, कहां पर कौन से लेवल्स हो सकते हैं, सो वो मैं आपके साथ डिस्कस करता हूं। निफ्टी का 22,270 टू थ्री हंड्रेड, ये जो रेंज होगी यानी कि बाईस दो सौ सत्तर से लेके बाईस तीन सौ की रेंज, ये करीबन करीबन my dear friend यहाँ से स्टार्ट होती, ध्यान देना ये वाली जो रेंज है ना, this is the range. Drawing बहुत अच्छी है मेरी यार, मैं क्या बताऊं अभी, ये देखो ये वाली रेंज, तो this is the range is your dip buying range, because अब मार्केट क्या करेगा, मार्केट ने ब्रेकआउट तो दे दिया है,
यार इंडिया कितना आगे बढ़ रहा है नहीं? पर इन्वेस्ट कहाँ करूं?
इंडेक्स म्यूचुअल फंड से शुरू कर, इंडिया बढ़ेगा, सेंसेक्स उठेगा।
और साथ में तेरा इन्वेस्टमेंट।
तुझे कैसे पता?
अपस्टॉक्स ने सिखा दिया। पूरे होमवर्क के बाद रिस्क और रिटर्न्स दोनों का एनालिसिस करके टॉप फंड्स लिस्ट किए हैं। खाता खोला क्या?
Investment in the securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.
Would you say yes to a software development job outside India? Well, 75% of Indian developers said yes. If you're one of them and your goal is to get a good career abroad, then here's your chance to make it big. Attend Scalerr's free masterclass on how to get software development engineer jobs outside India. Get insights on the interview process, the visa application, taxation, and understand other factors which will help you ace your interviews. Click on the link below to register now.
but now it will act as a support level, as a dip buying level. अगर लेता है सपोर्ट तब की बात हम कर रहे हैं, जबरदस्ती नहीं आता, आता है मार्केट हमने बाय कर लिया, नहीं। तो वैसे तो मुझे लगता है करेक्शन तो एक आना चाहिए, बट अगर नहीं आता है तो हम ब्रेकआउट पे तो बाय कर नहीं सकते। क्यों? क्योंकि ना तो ऊपर हमें रेजिस्टेंस पता है, ना ही कोई लेवल पता है। तो मतलब अंधे में तीर चलाना मुझे नहीं लगता कोई बहुत अच्छी बात होगी। एज अ जेन्युइन ट्रेडर या जेन्युइन जो भी आप कह लो, मैं ऐसे कुछ लेवल्स आपको नहीं दे सकता। जो मुझे दिख रहा है चार्ट पे वही हमें करना चाहिए। तो 22,270 टू 300 ये एक डिप बाइंग रेंज होगी। अगर निफ्टी यहाँ पर मौका देता है वेल एंड गुड, नहीं देता है जय श्री राम। ओके, अब यहाँ पर हम आते हैं कि हमारा सेलिंग लेवल क्या होगा। सर बाइंग लेवल तो आपने एक बता दिया, दूसरा बाइंग लेवल कहाँ पर हो सकता है? मुझे लगता है दोस्तों अगर निफ्टी 22,100, जो कि मुझे नहीं लगता यहाँ पर आएगा, लेकिन अगर यहाँ पर आ जाता है निफ्टी तो this could be the best buying level, because अगर आप देखोगे, avoid my drawing, focus on my learning, ये देखो मार्केट ने सपोर्ट लिया, सपोर्ट लिया, रेजिस्टेंस लिया, रेजिस्टेंस लिया, सपोर्ट लिया, सपोर्ट लिया, ब्रेकआउट दिया। So now this could be act as a very very good support buying level. So हमारे दो बाइंग लेवल हो गए, फर्स्ट एंड सेकंड। Now अब अगर हम सेकंड निफ्टी रिट्रेसमेंट लेने आ सकता है, अगर आता है तो सबसे पहले आपके मन में सवाल आएगा कि सर इतना भागा क्यों मार्केट, अभी बात करेंगे उसके बारे में बैंक निफ्टी के चार्ट पर जब हम आएंगे। देखो 22,000 22,255, यानी कि बाईस हजार दो सौ पचपन। This is your selling level in Nifty. इसके नीचे अगर निफ्टी जाता है तो हम यहाँ पर डेफिनेटली एक सेलिंग साइड का ट्रेड लेके चल सकते हैं, जिसमें हमें काफ़ी अच्छा खासा मोमेंटम डाउन साइड को देखने को मिल सकता है। तो ये रही दोस्तों निफ्टी के एनालिसिस। काफ़ी हमने टाइम इस पर स्पेंड किया, बट सीखने को बहुत कुछ मिला। बैंक निफ्टी के चार्ट पे आते हैं, आपको कि सर ये क्या है, हमको कुछ समझ नहीं आ रहा, ये कभी-कभी चलता नहीं है बिल्कुल और कभी-कभी रॉकेट बन जाता है। एक्चुअली हमारा जो जीडीपी का डेटा आया है, जीडीपी पता होगा आप लोगों को, तो उसका डेटा जो हाईएस्ट आया है इस बारी एट पॉइंट समथिंग कुछ, अब मैं गलत बोलूंगा तो उससे अच्छा है कि एट पॉइंट प्लस ही बताऊं, एट, एट, अ, पॉइंट प्लस कुछ हमारा जीडीपी का डेटा आया है। गलत बताने से अच्छा है कि करेक्ट बता दो। तो ये हमारा एट प्लस जो है जीडीपी का डेटा आया है, इस वजह से क्या हुआ है कि मार्केट ने इसको खूब बढ़िया सेलिब्रेट किया। अब ठीक है भाई, वो हो गया सो हो गया, अब आगे क्या, आगे के लिए खड़े हैं कौन खड़े हैं आपके लिए, इलेक्शन के रिजल्ट्स खड़े हैं कि अब कहाँ के कौन सी दिशा जानी है वो आप लोगों को पता है। लेकिन ऐसा ना हो कि इलेक्शन के रिजल्ट की रैली आने से पहले एक ऐसा झटका दे मार्केट आप लोगों को कि आप लोगों ने सोचा ना हो। सब लोग अभी क्या होता है ना, जब लोगों की एक्सपेक्टेशन बहुत ज़्यादा हाई हो जाती हैं तो मार्केट उनके निगेटिव काम करता है, उनके अपोजिट काम करता है। इस चीज़ का ध्यान रखना, ये हिस्ट्री रही है मार्केट में। जिस साइड सबसे ज़्यादा वोट होंगे, इलेक्शन में क्या होता है, जिस साइड सबसे ज़्यादा वोट होते हैं वो पार्टी जीतती है। मार्केट का फंडा दूसरा है, बिल्कुल अपोजिट। अगर आप मेरी बा-, मेरी, मेरी बात अगर आपको गलत लगती है तो किसी पुराने पुराने इन्वेस्टर ट्रेडर से जाके पूछना कि क्या ये बात सच है। मार्केट जिधर की साइड सबसे ज़्यादा वोट होंगे मार्केट में, उससे अपो मतलब उधर की साइड मार्केट जाएगा नहीं, पलटी मार देगा दूसरी साइड। यानी कि अगर बुल हैं सारे तो जीतेंगे बियर्स, अगर बियर्स हैं सारे तो जीतेंगे बुल। ये मार्केट का रहा है भाई फंडा पुराना हिस्ट्री का। हालांकि अभी तो एक ब्रेकआउट, अच्छा बैंक निफ्टी में एक चीज़ और अच्छी है कि बैंक निफ्टी में हमारे पास थोड़ा लेवल पड़ा हुआ है ऊपर अभी जाने के लिए। देखो निफ्टी तो ऑल टाइम हाई पे, बट बैंक निफ्टी में थोड़ा स्पेस अभी और है जाने के लिए। तो इसको सबसे पहले हम क्या करते हैं, एक बारी डेली चार्ट पे देख लेते हैं। मैंने कल एक च-, वीडियो बनाई थी ना चार्ट ऑफ the week, अगर आपने नहीं देखी जाके देख लेना, फायदा आपका ही है। उसमें मैंने एक स्टॉक बताया हुआ है। देखो ये चीज़ है मार्केट, मैंने क्या बताया था कि बैंक निफ्टी का जो बिहेवियर है वो एक चैनल पैटर्न में चलता है। अभी ये मैं डेली चार्ट पे दिखाता हूँ, मैं आपको वीकली चार्ट पे भी दिखाता, मैं आपको मंथली चार्ट पे भी दिखाता, लेकिन वीडियो काफ़ी लंबी बन जाएगी। लेकिन मैं आपको समझा रहा हूँ कि जो निफ-, बैंक निफ्टी है उसका बिहेवियर कुछ ऐसा है कि वो जब भी ऊपर जाता है वो चैनल पैटर्न बना बना के ऊपर जाता है, और जब भी वो नीचे जाता है तो वो चैनल पैटर्न बना बना के नीचे जाता है। चार्ट को खोलो, वन आवर पे खोलो, पंद्रह मिनट पे खोलो, thirty minute, one day, one week, आपको सारा कुछ दिख जाएगा। अब देखो बैंक निफ्टी यहाँ पर आया, ऊपर ऊपर ऊपर, ठीक है। अब इसका नेक्स्ट रेजिस्टेंस कहाँ पर है, देखो ध्यान से दो, ये ऊपर वाली लाइन कहाँ जा रही है, ये जा रही है कहीं इधर। ना मेरे को चार्ट थोड़ा सा इधर करने दो, ड्राइंग ज़्यादा हो गई।
ये देखो इसका ये अपर वाला लेवल कहाँ जा रहा है, कहीं इधर जा रहा है, ध्यान दीजिएगा यहाँ। और बैंक निफ्टी कहाँ पर है, ये सी this, यानी कि ठीक फिफ्टी थाउजेंड के आसपास कहीं अब मुझे लगता है बैंक निफ्टी रेजिस्टेंस लेगा and then it will turn to here. अब यहाँ आता है नहीं आता ये बोलने वाला मैं पहले कोई नहीं होता हूँ, लेकिन इसका प्राइस कुछ बिहेवियर ऐसे ही चलता है बैंक निफ्टी का। सो, कल के हम वीडियो में बात कर रहे थे, अब चलते हैं सीधे थर्टी मिनट के टाइम फ्रेम पर कि अगर बैंक निफ्टी इस लेवल को तोड़ देता है which is forty eight thousand five hundred, अभी यहाँ से दूर है, करीबन हजार पॉइंट की दूरी पर है, forty eight thousand five hundred, yes ये वाला लेवल, ये वाला लेवल अगर बैंक निफ्टी तोड़ता है तो फिर हमको ये फिफ्टी थाउजेंड के दर्शन भी करा सकता है, पचास हजार के दर्शन, और फिर वहां से नीचे। लेकिन फिलहाल आपको कि सर ये बहुत लंबी बात हो गई, वीकली चार्ट आपने दिखाया, बहुत अच्छी बात है, हमको इंट्राडे में बताओ करना क्या है। देखो भाई चार्ट के हालात कुछ ऐसे हैं कि बताने में थोड़ा सा जो है भी कंफ्यूजन भी क्रिएट हो रहा है, लेकिन लेवल्स जो निकाल के रखे हैं उनके अकॉर्डिंग मैं आपको बता देता हूँ। बैंक निफ्टी में एक यहाँ पर वी शेप में ऊपर वी शेप मूव गया है, ऐसा नहीं होता है कि फिर भागता ही रहे ऊपर, थोड़ा रिट्रेसमेंट लेने डेफिनेटली आएगा। तो मेरे को ऐसा लगता है, मैं इसको पंद्रह मिनट के चार्ट पे ओपन कर लेता हूँ। This is the bank Nifty fifty minute time frame. देखो अगर बैंक निफ्टी थोड़ा रिट्रेसमेंट लेने यहाँ पर आता है, वेल एंड गुड, हमारे लिए एक अच्छा बाइंग लेवल हो सकता है जो कि होगा forty seven thousand one hundred के आसपास। इस लेवल के आसपास अगर बैंक निफ्टी सपोर्ट लेके ऊपर जाता है, एक बाइंग करने में कॉन्फिडेंस आएगा, बट अगर सीधा यहाँ से ऊपर जाता है तो कॉन्फिडेंस बिल्कुल भी नहीं आएगा। तो this could be your first buying level. जो आपका सेकंड बाइंग लेवल होगा that will be forty seven thousand four hundred, forty seven thousand four hundred which is here. यानी कि ये जो रेजिस्टेंस है, अगर इस रेजिस्टेंस को बैंक निफ्टी ब्रेकआउट देता तो हम बाय करने के लिए रेडी हैं, लेकिन टाइमिंग होगा नौ बज के तीस मिनट के बाद ही बाय करना है। उससे पहले अगर आ जाता है या ऊपर चला जाता है कुछ नहीं करना, चुपचाप से बैठा रहना है। लेकिन नौ तीस के बाद जाता है तो हम फिर यहाँ पर देख सकते हैं एक बड़ा ब्रेकआउट हमको देखने को मिल सकता है, which can lead to market around forty eight thousand तक भी ये मार्केट को जाता हुआ पहुंचा सकता है। लेकिन मैंने अभी थोड़ी देर पहले क्या कहा था, रिस्क रहेगा और रिस्क जरूर रहेगा इस बाइंग पे, लेकिन ये वाली बाइंग पे थोड़ा रिस्क आपका कम हो जाएगा। तो दो बाइंग लेवल हो गए, एक सेलिंग लेवल है आपका बैंक निफ्टी में, that is the forty seven thousand seventy, यानी कि सैंतालीस हजार सत्तर के नीचे अगर बैंक निफ्टी निकलता है तो फिर ये वीक हो जाएगा और बैंक निफ्टी में हमें एक करेक्शन देखने को मिल सकता है ठीक ठाक पाँच सौ, चार सौ, तीन सौ पॉइंट का इस तरीके से इस लेवल के नीचे। तो दोस्तों ये रही कुछ बैंक निफ्टी की एनालिसिस।